दुनिया की सबसे महेंगी क्रिकेट लीग यानि की इंडियन प्रीमियर लीग यानि की IPL IPL में जितना पैसा बरसता है उतना किसी भी क्रिकेट की लीग भी नहीं बरसता है एक बार फिर से IPL में खिलारियों की उपर पैसे की बरसात हुई या फिर यूँ कहें कि जम कर पैंसे की बरसा था दरसल शुकरवार को कोची में IPL 2023 के सीजन के लिए मिनी ओक्षन हुआ नाम इसका मिनी जरूर था लेकिन यहां पर जो रिकॉर्ड कायम हुए वो काफी बड़े-बड़े हुए बड़े-बड़े खिलारी बड़ी-बड़ी रकम में बिके हैं IPL के इस मिनी ओक्षन में सबसे ज़्यादा पैसा विदेशी खिलारीों पर बरसा खास तोर पर अगर वो और राउंडर हो और इंग्लेंड से तालूक रखता हो तो जम कर पैसा फ्रेंचाईजी ने उस पर लुटाया है इस बार के मिनी ओक्षन के लिए 405 खिलारीों को शॉर्ट लिस्ट किया गया था जबकि 10 टीमों के पास कुल 87 स्लोट थे लेकिन 87 स्लोटों पर नीलावी में सिर्फ 80 ही खिलारी बिक पाई इन में से भी 39 विदेशी खिलारी थे जबकि कुल खर्चा सभी 10 फ्रेंचाईजीज ने 167 करोर रुपे का किया तो चली अब आपको बताते हैं कि आकर कौन सबसे महंगा बिका और किस दाम पर बिका IPL के इस मिनी ओक्षन में सबसे महंगे खिलारी बिके इंग्लेंड के युवा ओल्राउंटर सैम करन जिनको पंजाब किंग्स ने खरीदा और रकम थी 18.50 करोर रुपे दरसल सैम करन ने एक और रिकॉर्ड भी बनाया है सैम करन IPL इतिहास के सबसे महंगे खिलारी बन चुके हैं जो कि सबसे महंगी रकम में बिके हैं सैम करन इंग्लेंड के लिए खिलते हैं और इंग्लेंड ने हाल ही में T20 वर्ड कप जीता था जिसमें सैम करन फाइनल मुकाबले में मैं अप दा मैच भी बने थे और प्लेयर आप दा टॉर्नमेंट भी बने थे यही वज़ा है कि सैम करन आईपियल के इस ओक्शन में इतने महंगे बिके हैं अगले खिलारी आते हैं केमरून ग्रीन केमरून ग्रीन को मुंबई इंडियंस ने खरीदा है और यह बिके हैं 17.5 करोड रुपे में सैम करन के बाद केमरून ग्रीन अब दूसरे ऐसे खिलारी बिक बन गए हैं जो कि सबसे महंगे बिके हैं मुंबई इंडियस ने इने खरीदा है औस्टेलिया यह और राउंडर है काफी टाबर तोड बल्ले बाजी करने के लिए जाने जाते हैं यही वज़य है कि साड़े सतरा करोड में इनकी बोली लगी अगरे खिलारी का नाम है बेंस्टोक और बेंस्टोक को भला कौन नहीं जानता है बेंस्टोक के पीछे चेनई सुपर किंग गई सब को चौकाते हुए क्योंकि यह माना जा रहा था के रूप में निकोलस पूरन को लखनव सुपर जाइंट्स ने खरीदा और कीमत चुकाई है 16 करोड रुपे वेस्टनीज के विकेट कीपर बेट्समेन निकोलस पूरन पिछले दो सीजन में कुछ खास नहीं कर पाई लेकिन कुछ खास न करने के बावजूद भी वो इस सीजन फिर से 16 करोड रुपे में विके हैं अगला नाम आता है Harry Brooks का ये भी England के ही धाकर बलेबाज ने हालिया इनका फॉर्म जो काफी शानदार है पाकिस्तान के खिलाफ काफी शतक के मार चुके हैं और 13.25 करोड रुपे में Sunrisers हैदराबाद ने इन्हें खरीदा है अगला नाम आता है Mayank Agarwal का Mayank Agarwal एकलोते ऐसे इंडियन है जो कि इस सीजन सबसे महगे विके हैं और ये विके हैं 8.25 करोड रुपे में यानि कि 8.25 करोड रुपे में Mayank Agarwal को Sunrisers हैदराबाद ने खरीदा है आपको बतादे कि Mayank Agarwal इससे पहले पिछले सीजन में पंजाब की कप्तानी खर चुके है लेकिन पंजाब ने उन्हें रिलीज कर दिया और अब Sunrisers हैदराबाद ने उन्हें 8.25 करोड रुपे में खरीद लिया बात करें अगर Uncapped इंडियन फ्लेयर की तो शिवम माभी एक युवा तेज गेंबाज है जिनने गुजरात टाइटन्स ने खरीदा और ये 6 करोड रुपे में बिगी इसके लावा मुकेश कुमार है जिनको दिली कैपिटल ने खरीदा ये भी बिहार के रहने बाले हैं और 5.5.50 करोड रुपे में इनको खरीदा गया जबकि इनका बेस प्राइज 50 लाग रुपे ही था अब बात उन खिलारियों की भी जिनको कोई खरीदार इस IPL के आॉक्शन में नहीं मिला और जो नहीं बिग पाई ऐसे खिलारियों में है शुरी लंका के विकेट कीपर बैट्समेन कुशल बेंडिस इनका बेस प्राइज 50 लाग रुपे था लेकिन इनको किसी ने नहीं खरीदा ऐसे ही टॉम बेंटन इंगलेंड के विकेट कीपर बैट्समेन है और किसी ने इने खरीदा नहीं एडम मिल ने न्यूजिलेंड के तेजगेंद बाज बेस प्राइस दो करोड रुपय इनका भी था इनको भी कोई खरीददार नहीं मिला तबरेज शंसी सावत अफरीका के स्टार स्पिन बॉलर है T20 रैंकिंग में भी काफी जमय तक नंबर वन बॉलर रहे लेकिन इनको भी IPL में कोई खरीददार नहीं मिला इनका बेस प्राइस एक करोड रुपय था मुझी बुर रहमान अफगानिस्तान के बहुती शातेर स्पिनर माने जाते हैं लेकिन इनको भी IPL के इस ओक्षन में कोई खरीददार नहीं मिला और ये भी इनका भी बेस प्राइस एक करोड रुपया था बाकि ऐसे कई और खिलाडी भी रहे जो कि पहले दौर में नहीं भी कि जिन में से एक नाम आता है राइडी रोसो का जो रूट का लेकिन दूसरी राउन की जब आउक्षन आई तो उसमें उन खिलाडियों को भी खरीद लिया गया टीक ऐसे कुछ ऐसे खिलाडी थे जिन पर नजरें काफी जादा थी उनमें से एक केन विलियमसन को काफी अच्छे दाम पर उनके बेस प्राइस पर गुजराज टाइटन्स ने खरीद लिया जबकि अजिंक्या रहाने को चनेई सुपर किंग ने उनके बेस प्राइस 50 लाक रुपे में खरीद लिया जो रूट भी इस आउक्षन में बिक गए तो ये था IPL का मिनी आउक्षन 2023 के सीजन के लिए इस आउक्षन के बाद आपको क्या लगता है कौन सी टीम आपको आउक्षन में मजबूत नजर आती है किस टीम ने सबसे स्मार्ट वाइक की है कमेंट करके आप जरूर बताइएगा बागी खबरों को देखने के लिए आप समभाथ 365 को सबस्क्राइब कर लीजिए